इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करेंगे how to invest in SGB gold bond by the Zerodha. जी हाँ, तो देखिए कंप्लीटली प्रोसेस बदल चुका है Zerodha के अंदर। तो नया प्रोसेस क्या है, अगर आपको आरबीआई के थ्रू खरीदना है या फिर ओपन मार्केट से अगर आपको बाय करना है, प्लस अगर आपको बिफोर the maturity भी सेल करना है, आफ्टर the maturity भी सेल करना है आरबीआई को, या फिर ओपन मार्केट में सेल करना है, तो आप किस तरह से कर सकते हैं। तो ये पूरी गाइड यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर, तो पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। तो चलिए गाइस, यहाँ पे सबसे पहले हम लोग ऐप की सिंपली यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो Zerodha की जब आप ऐप को यहाँ पे ओपन करेंगे तो पहले Zerodha के कॉइन के अंदर आपको जाना पड़ता था और वहां पे जाके इन्वेस्ट करना पड़ता था। लेकिन अब अच्छी बात क्या है, नीचे यहाँ पे आपको एक बिड का सेक्शन मिल जाता है और बिड के सेक्शन के अंदर आपको ऑक्शन, IPO और गवर्नमेंट सिक्योरिटी, ये तीन टाइप की चीज़ें देखने को मिल जाती है। अब आपका जो SGB gold bond होता है, जब भी आरबीआई यहाँ पे इशू जो है इशू करता है, मतलब जिस भी मंथ के अंदर इशू करता है, नॉर्मली साल के अंदर जो है चार बार होता है, यानी चार बार एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर सीरीज इशू होती है। तो अभी आप राइट now देख सकते हो, अभी एक थर्ड सीरीज यहाँ पे इश्यू रखी है तेईस और चौबीस के लिए, तो वो आपको सिंपली तरीके से दिख जाएगी। अब यहाँ पे सीरीज आपको तभी दिखेगी जब आरबीआई इशू करता है। अगर ये सीरीज यहाँ पे क्लोज हो जाती है तो यहाँ पे आपको ये जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज है उसके अंदर आपको SGB गोल्ड बॉन्ड नहीं दिखने वाला। अब चलिए गाइस बता देता हूँ कि अप्लाई कैसे करना है। तो बड़ा ही आसान है। सबसे पहले अप्लाई करने के लिए यहाँ पे आपको बिडिंग प्लेस करनी पड़ेगी और बिडिंग प्लेस करने के लिए आपके वॉलेट के अंदर यहाँ पे आपके पास में बैलेंस वगैरह होना चाहिए। अब एग्जाम्पल के लिए देख सकते हो यहाँ पे एक ग्राम का जो प्राइस है वो six four, six one four nine चल रहा है। तो यहाँ पे let suppose अगर आप मान लीजिए दस ग्राम यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहते हैं या जितना भी आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको अपने वॉलेट के अंदर वो चीज लोड करनी पड़ेगी। तो एग्जाम्पल के लिए जैसे कि मैंने यहाँ पे चार यूनिट्स की बेसिकली क्वांटिटी डाल दी है चौबीस हजार पांच सौ छियानवे रुपए। अब गाइस जैसे मैं सबमिट बटन के ऊपर क्लिक करूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी बिड जो है यहाँ पे सिंपली तरीके से प्लेस हो चुकी है। साथ में गाइस यहाँ पे बताना चाहूंगा, आपने यहाँ पे जो बिड प्लेस की है ध्यान रखिएगा जितना भी आपका अमाउंट है यहाँ पे आप कितना भी अमाउंट प्लेस कर सकते हैं, लेकिन वॉलेट के अंदर वो बैलेंस होना चाहिए लास्ट डे के ऊपर। अगर लास्ट डे के ऊपर वो बैलेंस नहीं हुआ तो आपने ये जो बिड की है वो एक एक्चुअल में यहाँ पे फेल वगैरह हो जाएगी। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको यही कहना चाहूंगा कि अपना जो वॉलेट का बैलेंस होता है कि let suppose जितना भी आपको फंड लगाना है तो सबसे पहले अपने फंड के अंदर जाकर यूपीआई से, नेट बैंकिंग से वो फंड अमाउंट यहाँ पे जरूर ऐड कर लीजिएगा। अब गाइस जैसे यहाँ पे आप बिड प्लेस कर देते हैं, अच्छी बात यह कि जब तक यहाँ पे आपका जो है सीरीज ओपन होता है तब तक आप इसको मॉडिफाई भी कर सकते हो और कैंसिल भी कर सकते हैं। तो let suppose अगर आपको अमाउंट इंक्रीज करना है या फिर डिक्रीज करना है तो उसके अकॉर्डिंग आप मॉडिफाई कर सकते हैं, या इस एप्लीकेशन को अगर आपको कैंसिल करना है तो आपको कैंसिल का भी ऑप्शन मिल जाता है। लेकिन ये ऑप्शन तब तक ही अवेलेबल है जब तक इसका पीरियड रहता है, यानी जो लास्ट डेट होगी उसी दिन तक आपको ये ऑप्शन मिलने वाला है। और मैं एक और चीज़ आपको ऑलरेडी वापस बता चुका हूँ कि वॉलेट के अंदर आपका बैलेंस होना चाहिए, वो डेबिट कब होगा, वो लास्ट डे के ऊपर डेबिट होगा जब आपको अलॉटमेंट होगा। इसी तरह गाइस अगर यहाँ पे मैं डेस्कटॉप वर्जन वगैरह की भी बात करूँ तो यहाँ पे भी आपको बिड वाले सेक्शन के अंदर गवर्नमेंट सिक्योरिटी के अंदर sgb bonds का ऑप्शन मिल जाने वाला है। और जैसे हम लोगों ने मोबाइल ऐप के अंदर प्लेस किया था, सेम कहानी है, आपको वॉलेट के अंदर बैलेंस रखना पड़ेगा और उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे प्लेस कर सकते हो। साथ में गाइस जब भी यहाँ पे sgb आपको अलॉट होता है, आपको सीडीएसएल की तरफ से भी इस टाइप का मेल मिलता है और उसके साथ में आरबीआई की तरफ से भी आपको सब्सक्रिप्शन सर्टिफिकेट वगैरह मिलता है, पीडीएफ फॉर्म के अंदर होता है। इसके अंदर गाइस अगर मैं डिटेल्स की बात करना चाहूँ तो इसके अंदर आपका सिक्योरिटी कोड नंबर वगैरह हो गया, आपका नेम वगैरह हो गया, प्लस आपके डीमैट अकाउंट से जो भी बैंक अकाउंट लिंक है उसकी डिटेल्स यहाँ पे मेंशन होती है। साथ में गाइस ये वाली जो सिक्योरिटी होती है, जैसे नॉर्मल आपको स्टॉक्स दिखते हैं अपने होल्डिंग के अंदर, वैसे ही आपको sgb गोल्ड बॉन्ड यहाँ पे सिंपली तरीके से दिखने वाला है। साथ में यहाँ पे आपका जो भी परसेंटेज वगैरह होगा, कितना अप जा रहा है, कितना डाउन चल रहा है, वो सब भी यहाँ पे आपको दिखाई देगा। तो गाइस ये तो बात हो गई आरबीआई से खरीदने की। अब गाइस बात करते हैं कि ओपन मार्केट से आपको कैसे बाय करना है। तो गाइस इसके लिए मैं आपको एक लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देने वाला हूँ। ये नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की यहाँ पे वेबसाइट है सिंपली तरीके से, और यहाँ पे जितने भी लास्ट जो है 24 88 आवर्स के अंदर जो भी sgb गोल्ड बॉन्ड्स ट्रेडिंग होती है उन सभी की यहाँ पे लिस्ट दी गई होती है। अब गाइस यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, सिंपली तरीके से आप एलटीपी के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वॉल्यूम आपको बता देगा कि किस sgb बॉन्ड्स के अंदर कितना वॉल्यूम यहाँ पे जो है निकल के आ रहा है। तो यहाँ पे सबसे जो इंपॉर्टेंट जो चीज़ होती है वो लिक्विडिटी होती है। अगर आपको कोई यहाँ पे ओपन मार्केट से कोई भी sgb गोल्ड बॉन्ड खरीदना है तो मेक श्योर कीजिए उसके अंदर यहाँ पे लिक्विडिटी होनी चाहिए। अब एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे मैं देखना चाहूँ तो 15,000 का एक वॉल्यूम चल रहा है यहाँ पे sgb सितंबर 31 के अंदर। तो जैसे इसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ पे डिटेल्स निकल के आ जाती है। तो आप देख सकते हैं ये 2023 और 24 का सेकंड सीरीज था। जी हाँ, तो अभी राइट now ये थर्ड सीरीज यहाँ पे इशू हुआ है। तो इसके पहले वाला जो सीरीज था उसकी यहाँ पे जो है ओपन मार्केट के अंदर ट्रेडिंग चल रही है। प्लस यहाँ पे कितना बाई क्वांटिटी है, कितना सेल क्वांटिटी है, आस्किंग प्राइस क्या है, बिड प्राइस क्या है, वो सारी चीजें आप यहाँ पे देख सकते हो। अब गाइस मान लीजिए आपने यहाँ पे डिसाइड कर लिया कि मुझे ओपन मार्केट से ये वाला बॉन्ड यहाँ पे बेसिकली बाय करना है। तो गाइस आप स्क्रीन के सामने देख सकते हो, जैसे आप सर्च करोगे आपको एनएसई के ऊपर वो वाला जो भी आईएसएन नंबर के साथ में जो भी शेयर्स वगैरह होगा वो आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो जैसे नॉर्मली हम लोग शेयर को बाय करते हैं वैसे इसको यहाँ पे बाय करना है। प्लस यहाँ पे आप क्लिक करके जो मार्केट की डेप्थ वगैरह देख सकते हैं कि यहाँ पे ऑफर प्राइस वगैरह क्या चल रहा है। तो अगर आपका बिडिंग प्राइस जो है ऑफर प्राइस के साथ में यहाँ पे मैच होता है तो डेफिनेटली आपके जो डीमेट अकाउंट होंगे उसके अंदर यहाँ पे ये यूनिट जो है यहाँ पे क्रेडिट हो जाएंगे। जैसे अगर मैं आपको एग्जांपल देना चाहूँ तो अभी जो थर्ड सीरीज यहाँ पे लॉन्च हुई है उसका आरबीआई की तरफ से जो इश्यू प्राइस है वो 6149 का है, जबकि राइट now यहाँ पे आप देख सकते हो ऑफर प्राइस के अंदर 6105 के ऊपर भी आपको मिल जाएगा। तो गाइस जैसे हम लोग यहाँ पे नॉर्मल शेयर्स को यहाँ पे जो है बाय करते हैं उसी तरह से यहाँ पे आपको अपनी क्वांटिटी वगैरह डालनी है। अगर आपको मार्केट प्राइस के ऊपर लगाना है तो यहाँ पे आप मार्केट प्राइस के ऊपर लगा सकते हैं, वरना सिंपली आपको हमेशा यहाँ पे लिमिट ऑर्डर जो है प्लेस करना चाहिए, ताकि जैसे आपका यहाँ पे जो है बिड ऑफर के साथ में मैच होता है आपका ऑर्डर यहाँ पे एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब गाइस बात करते हैं कि आपको यहाँ पे सेल कैसे करना है। जैसे एसबीजी एक बार आप खरीद लेते हैं तो देखिए इसमें भी यहाँ पे तीन मेथड हो सकते हैं। अगर आपने आरबीआई से यहाँ पे मान लीजिए जब इशू किया था तभी आपने बाई किया और आप मैच्योरिटी तक उसको होल्ड करके रखते हो यानी 8 साल तक, तो आरबीआई को वापस आप बेच सकते हो। तो यहाँ पे आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, जो भी आपके डीमैट अकाउंट के अंदर यूनिट्स पड़े होंगे, जैसे मैच्योरिटी होगी ऑटोमेटिकली आपके सीडीएसएल अकाउंट से वो यूनिट्स यहाँ पे डेबिट हो जाते हैं और उसका जो पूरा पैसा है आपके डीमैट अकाउंट से जो भी बैंक अकाउंट लिंक होगा उसके अंदर सिंपली तरीके से क्रेडिट हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको कोई भी मैनुअल एक्शन लेने की जरूरत नहीं है जब भी, भी आप मैच्योरिटी तक यहाँ पे होल्ड करते हो और आरबीआई को सेल आउट करते हो। दूसरी गाइस कंडीशन ये हो सकती है कि आरबीआई जो है हर पांच साल के बाद में बेसिकली एक पीरियड निकालता है, उसके अंदर आप वापस आरबीआई को यहाँ पे सेल आउट कर सकते हो। तो गाइस इसके लिए आरबीआई क्या करता है, अपनी वेबसाइट के ऊपर यहाँ पे जो है प्रेस रिलीज करता है। जैसे एग्जांपल देख सकते हो 15 दिसंबर 2023 को इन्होंने यहाँ पे प्री मेच्योर रिडेम्पशन की प्रेस रिलीज की है, जो 2017 और 18 के अंदर सीरीज जो है इश्यू हुई थी उसका यहाँ पे जो है इन्होंने प्री मेच्योर रिडेम्पशन का नोटिफिकेशन निकाला है। अब गाइस इसके अंदर होता क्या है, तो देखिए यहाँ पे सभी ब्रोकर का ना अलग अलग प्रोसेस है, लेकिन ऑलमोस्ट आप कह सकते हो कॉमन ही प्रोसेस है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा मैनुअल काम करना पड़ेगा, ऑनलाइन ये चीज नहीं होगी। तो यहाँ पे गाइस आपको ब्रोकर को जो है इस टाइप का एक फॉर्म जो है फिलअप करके देना पड़ेगा। तो जैसे आपको ये नोटिफिकेशन यहाँ पे मिल जाती है आरबीआई की तरफ से, तो यहाँ पे आपको जैसे अगर मैं zerodha की बात करूँ तो zerodha के बैंगलोर एड्रेस के ऊपर आपको इसको भेजना पड़ेगा। प्लस zerodha की अगर मैं फीस की बात करूँ तो डेढ़ सौ रुपये प्लस अठारह परसेंट जीएसटी का ये चार्ज लेता है। तो उस टाइम पे वापस आप आरबीआई को यहाँ पे सेल आउट कर सकते हो। और आरबीआई जब भी नोटिफिकेशन निकालता है उसके अंदर एक ग्राम की प्राइस भी लिखी होती है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो सिक्स वन डबल नाइन का यहाँ पे प्राइस दिया हुआ है, जो कि जो, जो दो हज़ार सत्रह और अठारह के अंदर जो इश्यू हुआ था उसका ये रिडीम प्राइस है। इसके अलावा जो तीसरा तरीका है वो सिंपली वापस आप ओपन मार्केट के अंदर सेल आउट कर सकते हो, भले आपने आरबीआई से क्यों ना खरीदा हो। तो गाइस उसका प्रोसेस बड़ा ही सिंपल है। जैसे आपके होल्डिंग वाले सेक्शन के अंदर वो यूनिट्स यहाँ पे क्रेडिट वगैरह हो जाती है। जैसे आप देख सकते हैं मेरे पास सितंबर इकतीस वाली यूनिट्स है, तो यहाँ पे मैं सिंपली एग्जिट बटन के ऊपर क्लिक करके अपना मार्केट ऑर्डर या लिमिट ऑर्डर, जैसे नॉर्मली हम लोग शेयर को बेचते हैं वैसे यहाँ पे आप बेच सकते हैं। साथ में यहाँ पे भी आप जो है मार्केट डेप्थ वगैरह देख सकते हैं कि कितनी लिक्विडिटी है इस वाले sgb के अंदर और कितना बिड प्राइस चल रहा है, कितना ऑफर प्राइस चल रहा है, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आप अपना जो है ऑफर वगैरह प्लेस कर सकते हो। गाइस ध्यान रखिएगा सेलिंग के अंदर आपका कैपिटल गेन यहाँ पे एग्जाम नहीं होगा अगर आपने ओपन मार्केट के अंदर निकाला। वही चीज अगर आप आरबीआई को वापस बेचते हो at the time of the maturity तो आपका जितना भी कैपिटल गेन बनता है वो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। और इंटरेस्ट की अगर मैं बात करूं, चाहे आप आरबीआई से खरीदो या फिर ओपन मार्केट से खरीदो, दोनों ही केस में आपको इंटरेस्ट मिलता है जो कि 2.5% पर एनम रहता है। तो guys hope you like this video. हम लोगों ने SGB RBI gold bonds के ऊपर पूरी सीरीज बना रखी है, इंटरेस्ट की कैसे कैलकुलेशंस वगैरह होती है, ये सब कुछ हम लोगों ने इस वीडियो के अंदर डिस्कस किया हुआ है। तो इन प्लेलिस्ट के लिंक में मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। बाकी अगर आप लोगों की कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर बताइए, मैं सभी के रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा।